Devoleena Bhattacharjee को जाना है confession room. अब नहीं रह सकती वो बिग बॉस के घर में। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Nityanshi and welcome to Film Window. हमारी चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और आप मुझे भी मेरे social media account anchor Nityanshi पर फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि लाइव फीड में हम अभी क्या देख रहे हैं। तो हुआ कुछ ऐसा कि आज के पूरे दिन के बाद देवोलीना को अब लगता है कि अब वो इस घर में और नहीं रह सकती। देवोलीना confession room में जाना चाहती हैं। कैमरास के सामने ऑलरेडी बिग बॉस को पुकार लगा चुकी हैं कि बिग बॉस मुझे आना, आप confession room में आना है और आपसे मिलना है, अब मैं इस घर में और नहीं रह सकती। और देवोलीना राखी को भी ये कहती हुई नजर आई कि तुम्हें अपने पक्ष में जो भी बात रखनी है, जो भी क्लैरिफिकेशंस देने हैं, अब वो तुम घर वालों से मत दो, सीधा सीधा confession room में जाकर बिग बॉस के सामने अपनी क्लैरिफिकेशंस रखो। तो कुछ यूं हाल हो रखा है देवोलीना का बिग बॉस के घर में। आज सुबह से ही देवोलीना की पहले रुबीना से लड़ाई हुई, फिर निकी ने जिस तरह से देवोलीना की बातों को बाहर की, घर के बाहर की बातों को रुबीना अभिनव अली के सामने प्रेजेंट किया, वो पूरा किस्सा, और अब रुबीना का राखी पर पानी उड़ेल देना, ये पूरा किस्सा, इन सब चीज़ों ने देवोलीना के माइंड पर एक ऐसा असर छोड़ा है कि अब उनकी शक्ति जो है बिग बॉस के घर में रहने की वो ख़त्म हो चुकी है और उन्हें बिग बॉस से मिलना है, confession room जाना है और ये किस्सा ख़त्म करना है। वो चाहती हैं कि अब बस बहुत हुआ, अब मुझे इस घर से जाने दो। अब देखना यह होगा कि बिग बॉस क्या राखी और देवोलीना की पुकार सुनते हैं, क्या उन्हें confession room में मिलने बुलाते हैं। आपको इस पूरे वाकया के बारे में क्या लगता है ये हमें लिखकर ज़रूर बताएं। देखते रहिए film Window, मैं हूं नित्यांशी।